तो ये मेरा दूसरा एक टब है प्लास्टिक का ही। तो इसमें भी मैंने वैसे ही काफ़ी सारी पत्तियाँ डाली थी जो अभी डिकम्पोज हो चुकी हैं। और ये मैंने नीचे वाला एक पोर्शन शो करने के लिए रखा है आपको। यहाँ के भी वो जो पत्तियाँ हैं वो काली पड़ चुकी है और डिकम्पोज हो चुकी है। और यहाँ पे मैंने राइस हस्क भी डाला था और वो भी काफ़ी अच्छे से डिकम्पोज हो चुका है। ऐसे ही मैंने हर टब में लेयर बाय लेयर पत्तियाँ, मिट्टी पत्तियाँ, मिट्टी डाली हुई थी एक साल पहले पहले और अब तक वो काफ़ी अच्छे से डिकम्पोज हो चुकी है। और जो मेरे घर के बचा बचा कुचा जो कचरा होता है, किचन वेस्ट, वो मैं यहाँ पे डालता रहता हूँ। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे अभी एक टमाटर का पौधा भी लगाया है और दूसरे ड्रम्स में आम के जो ग्राफ्टेड ग्राफ्टेड वैरायटी आती है वो लगाए हैं। और इसमें भी मैं वैसे ही कर रहा हूँ, जैसे जैसे मिट्टी नीचे जाती, सरकती जाती है, दबती जाती है, वैसे वैसे इसमें मैं पत्तियाँ डालते रहता हूँ। उससे जो भी यहाँ मिट्टी में रहने वाले जो माइक्रोब्स होते हैं वो धीरे धीरे ये जो पत्तियाँ मैंने अभी डाली हुई हैं, हालाँकि ये ऊपर की काफ़ी सूखी हुई रखती है, पर नीचे की आप देखेंगे तो काफ़ी गीली है। तो इस वजह से यहाँ का जो पानी है वो इवोपरेट नहीं होता, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती प्लांट्स को, क्योंकि ये स्लैब पे मैंने बनाया है। तो जनरली कोई स्लैब पे पानी देने जाता नहीं और ये एक अच्छा एडवांटेजेस है इन mulching किए हुए पत्तियों का कि ये अगर मैं यहाँ पे मैं पंद्रह से बीस दिन पानी ना भी डालूँ तो मेरा प्लांट्स प्लांट जितने भी हैं वो ख़राब नहीं होंगे या मतलब मुरझा नहीं जाएँगे पानी ना मिलने के वजह से। ये समर टाइम में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और थोड़ा सा जब बारिश का टाइम होता है तब थोड़ा सा ज़्यादा केयर करना पड़ता है कि उसके रूट्स हैं वो रॉट ना हो जाए। मैंने ऐसे ही काफ़ी सारे टब्स में ग्राफ्टेड वैरायटीज़, अलग-अलग वैरायटीज़ के मैंगो ट्रीज़ लगाए हैं। इसके अलावा मैंने एलोवेरा के भी काफ़ी सारे प्लांट्स इन ड्रम्स में लगाए हैं टेम्परेरी बेसिस पे। और यहाँ में जो टमाटर होते हैं उनके प्लांट्स लगाऊँगा या जो बेल होती है वो लगाऊँगा। मैंने यहाँ का कचरा इसलिए नहीं निकाला है।